जय हिंद दोस्तों, आपका अपने चैनल SKM study पर बहुत ही बहुत ज़्यादा स्वागत है, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Chemistry के कक्षा बारह Chemistry की बात करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इसमें महत्वपूर्ण प्रश्नों की बात करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और इसकी Pdf भी आपको हम दे देंगे कहाँ, SKM study Telegram channel और SKM study का जो ऑफिशियल ऐप है वहां पर आपको मिल जाएगी, और S K M study classes dot com website पर आपको मिल जाएगी। तो आप सभी लोग का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया गया है, वहां से जाकर आप पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पर तेरह मोस्ट important questions की बात करेंगे जो आपके एग्जाम में आएंगे, और 95% मार्क्स आपको हम दिलाने का वादा करते हैं अगर आप हमारे साथ लास्ट तक जुड़े रहेंगे एग्जाम तक तब। तो अगर जो भी स्टूडेंट्स हमारे साथ नए जुड़े हैं, चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किए सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको सारी वीडियोस मिलती रहे, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर देखते हैं कि कक्षा बारह Chemistry की बात करेंगे और तेरह मोस्ट important questions की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो 95 मार्क्स पक्का आपको मिल जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे आप देखेंगे नैनो पदार्थ किसे कहते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए क्या है कि नैनो पदार्थ किसे कहते हैं। आपको अच्छी तरीके से हम बताने का प्रयास करेंगे कि नैनो पदार्थ किसे कहते हैं। तो ऐसे पदार्थ, क्या कहना है, ऐसे पदार्थ जिनका आकार एक से सौ नैनो, क्या कह रहा है कि ऐसे पदार्थ जिनका आकार एक से सौ नैनो अर्थात एक से सौ नैनोमीटर पैमाने के अंतर्गत होता है, नैनो पदार्थ कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, नैनो पदार्थ कहलाते हैं, ठीक है। तो ये आपका अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा, बहुत ही सिंपल है। जैसे आपको कह दें कि एक माइक्रो पदार्थ किसे कहते हैं, जिसका आकार दस घाते तीन से तीन तक होता है, एक से दस घाते तीन तक होता है, उसको क्या कहते हैं, नैनो कहते हैं, ठीक है। अब ये आपको अच्छी तरीके से समझ में, जो माइक्रोमीटर माइक्रो पैमाने पर आप चेक करेंगे, ठीक है, जैसे ये नैनोमीटर पर चेक कर रहा है, वो आपको माइक्रो पैमाने पर चेक करना होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, समझाइए कि A S two S three के कोलाइडीकरण आवेशित क्यों होते हैं। आर्सेनिक आर्सेनियम ऑक्साइड है, ठीक है। तो क्या है कि समझाइए कि A S two S three arsenium oxide के कोलाइडीकरण ऋण आवेशित क्यों होते हैं। तो आर्सेनियम ऑक्साइड और हाइड्रोजन सल्फाइड, क्या कर रहा है कि आर्सेनियम ऑक्साइड और हाइड्रोजन सल्फाइड की अभिक्रिया से बने आर्सेनियम सल्फाइड, क्या है ये हमारा आर्स, आर्सेनियम सल्फाइड है, क्या है आर्सेनियम सल्फाइड है के कण विलयन से सल्फाइड आयनों को क्या कर रहा है, सल्फाइड आयनों को पृष्ठ पर अधिशोषित करके, कहां पर, पृष्ठ पर अधिशोषित करके ऋण आवेशित हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं, ऋण आवेशित हो जाते हैं। सल्फाइड आयन यानी कि एस डबल माइनस आयन कहलाते हैं, जिसमें कि प्राथमिक अधिशोषित स्तर और हाइड्रोजन आयन एच प्लस द्वितीयक विसरित स्तर बनाते हैं। तो ये आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, इन प्रश्नों को, मेरे प्यारे दोस्तों, इन प्रश्नों को अच्छी तरीके से पढ़ करके अपनी कॉपी में एक कॉपी बनाते रहिएगा, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्न आपको हम लिखवाते हैं। डेली का डेली इन प्रश्नों को लिखते रहिए, ठीक है। चलिए, अगर आप बारह में आपको 95 परसेंट पाना है तो चलिए आगे आपको बताते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक से प्राथमिक अल्कोहल कैसे बनाएंगे, रासायनिक अभिक्रिया लिखिए। तो ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक से अगर हम प्राथमिक अल्कोहल बनाना चाहेंगे तो कैसे बनाएंगे, इसमें रासायनिक अभिक्रिया आपको लिखना है। तो ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक की अभिक्रिया, जो ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक की अभिक्रिया है फार्मेल्डिहाइड से कराने पर, जो फार्मेल्डिहाइड है फार्मेल्डिहाइड से कराने पर प्राथमिक अल्कोहल प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होगा? प्राथमिक अल्कोहल प्राप्त होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सी ओ एच एच यानी कि सी एच टू ओ, ठीक है। इसकी क्रिया हम किससे कराएंगे, C H three M G B R शुष्क ईथर की उपस्थिति में क्या बनाएगा, एच सी एच एच और O M G B R plus three H three. पुनः इसकी क्रिया हम किससे कराएंगे, H plus H two O और minus M G O H B R और यहाँ पर C H hydrogen hydrogen O H O H, इसे हम क्या कहेंगे, एथेनॉल कहेंगे। क्या कहेंगे, एथेनॉल कहेंगे, ठीक है। आपको क्या बनाएगा, एथेनॉल बनाएगा। यहाँ से आप देख रहे हैं फार्मेल्डिहाइड के स्थान पर, किसके स्थान पर, फार्मेल्डिहाइड के स्थान पर एथिलीन ऑक्साइड अथवा ऑक्सीडोज का भी प्रयोग किया जा सकता है। किसका, एथिलीन यानी कि अथवा ऑक्साइड, एथिलीन ऑक्साइड अथवा ऑक्सीडोज का भी प्रयोग किया जा सकता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, मेथिल अल्कोहल से, किससे, मेथिल अल्कोहल से एथिल अल्कोहल कैसे प्राप्त करेंगे, मेथिल अल्कोहल से एथिल अल्कोहल कैसे प्राप्त करेंगे, तो C H three O H P C L five C H three C L K C N C H three C triple bond N, ठीक है, C H three C triple bond N, ठीक है। तो यहाँ से बनाएगा मेथिल अल्कोहल। अब देखिए इसका मेथिल अल्कोहल है, इसकी क्रिया पी सी एल फाइव की उपस्थिति में क्रिया कराएंगे, C H three C L बनाएगा और यहाँ पर के सी एन, के सी एन के पुनः क्रिया कराएंगे तो C H three C triple bond N बनाएगा। अब इसकी क्रिया पुनः N A C two H five O H और ओ एच की उपस्थिति में कराएंगे तो C H three C two C H two N H two, इसकी क्रिया एच एन ओ टू की उपस्थिति में कराएंगे तो C H three C H two O H ethyl alcohol की उपस्थिति में क्रिया कराएंगे तो N two plus H two O बनाएगा, ठीक है। तो ये आपको बन जाएगा, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे आपको बताते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, क्यूनीन से फिनाल बनाने की अभिक्रिया का समीकरण दीजिए। किससे, क्यूनीन से फिनाल बनाने की अभिक्रिया का समीकरण दीजिए। तो क्यूनीन से फिनाल बनाने की अभिक्रिया का आप देखिए यहाँ पे क्या है हमारा, क्यूनीन है, ठीक है। बेंजीन में किसको जोड़ेंगे, C S three C S C S three को जोड़ देंगे तो हमारा क्या बन जाएगा, क्यूमीन बन जाएगा। इसको ओ टी की उपस्थिति में क्रिया कराएंगे तो क्या बनाएगा, C S three C C S three double O और यहाँ पर एच, ठीक है। पुनः इसकी क्रिया एच प्लस और एच टू ओ की उपस्थिति में कराएंगे तो क्या बनाएगा हमारा, यहाँ पर बनाएगा फिनाल प्लस डाई मेथिल कीटोन। क्या बनाएगा? डाई मेथिल कीटोन बनाएगा, ठीक है। तो ये अच्छी तरीके से आपको समझ में आ रहा होगा और बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके लिए, ठीक है। तो ऐसे प्रश्नों को आपको अच्छी तरीके से पढ़ते रहना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो निम्न को आप कैसे प्राप्त करेंगे, किसको? डाई एथिल ईथर से एथिल अल्कोहल कैसे प्राप्त करेंगे? तो चलिए यहाँ पर आपको बताते हैं कि सी टू एच फाइव का होल ट्वाइस यानी कि का यहाँ पर का whole twice O plus H I यानी डाई एथिल ईथर है। इसकी कैसे बनाएंगे? C two H five I plus C two H five O H, इसे क्या कहेंगे? एथिल अल्कोहल कहेंगे। क्या कहेंगे? एथिल अल्कोहल कहेंगे, ठीक है। चलिए आगे आपको बताते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, आपको बेंजीन, बेंजीन सांद्र एच टू एस ओ फोर और एन ए ओ एच दिए गए हैं। क्या दिया गया है आपको? H two S O four और एन ए ओ एच दिया गया है। इन अभिकर्मकों के उपयोग द्वारा फिनाल से विरेचन का समीकरण लिखिए। तो सी सिक्स सांद्र H two S O four क्रिया करेंगे, सल्फोनीकरण होगा इसका, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे C six S S O three H benzene sulphonic बनेगा। पुनः इसकी क्रिया किससे कराएंगे? एन ए ओ एच गलन से और minus N two S O three से कराएंगे तो क्या बनाएगा? C six H five O N A तनु एच सी एल और यहाँ पर सोडियम फिनॉक्साइड बनाएगा। पुनः एन ए सी एल यहाँ माइनस करेगा, बनाएगा क्या? C six H five O H और फिनाल बनाएगा। क्या बनाएगा? फिनाल बना देगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये भी है। तो क्लोरोएथेन से, किससे? क्लोरोएथेन से N N N di ethyl ethanamine बनाने का रासायनिक समीकरण लिखिए। तो यहाँ पे आप देखेंगे C two H five C L N H three amine की उपस्थिति में क्रिया करेगा तो क्या बनाएगा? C two C two H five N H two ethyl amine और C two H five C L C two क्या बनाएगा? इसकी उपस्थिति में क्या बनाएगा? C two H five N H और C two H five N ethyl amine बनाएगा। पुनः क्रिया किससे कराएंगे? C two H five C L से कराएंगे तो क्या बनाएगा? C two H five N C two H five और यहाँ पर N N di ethyl ethanamine बनाएगा। क्या बनाएगा? डाई एथिल एथेनामीन बनाएगा, ठीक है। चलिए आगे आपको बताते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, एथिल अमीन की पहचान करने वाला एक रासायनिक परीक्षण लिखिए। किसकी पहचान करने वाला? एथिल अमीन की पहचान करने वाला एक रासायनिक परीक्षण लिखिए। तो C two H five N H two को सी एच सी एल थ्री और एल्कोहलिक क्यू एच के साथ गर्म करने पर तीव्र दुर्गंध युक्त पदार्थ एथिल आइसोसाइनाइड बनता है। ध्यान समझेंगे किसके साथ? C two H five N H two को सी एच सी एल थ्री और एल्कोहलिक क्यू एच के साथ गर्म करने पर तीव्र दुर्गंध युक्त पदार्थ एथिल आइसोसाइनाइड बनता है, ठीक है। तो इसका कहेंगे C two H five N H two plus C H C L three plus K three K O H alcoholic है तो C two H five N C plus three K C L plus three H two O, जिसे क्या कहेंगे? एथिल आइसोसाइनाइड कहेंगे, ठीक है। चलिए उपसहसंयोजक संख्या को परिभाषित कीजिए। किसको परिभाषित करना है? उपसहसंयोजक संख्या को परिभाषित करना है। तो संकुल यौगिकों में, किसमें? संकुल यौगिकों में केंद्रीय धातु के द्वारा लिगेंड के साथ बनाए गए उपसहसंयोजक आबंधों की संख्या धातु की उपसहसंयोजक संख्या कहलाती है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। प्रभावी परमाणु क्रमांक क्या है, उदाहरण द्वारा समझाइए। तो प्रभावी परमाणु क्रमांक क्या है? प्रभावी परमाणु क्रमांक प्लस ग्रहण किए गए इलेक्ट्रॉन की संख्या माइनस त्याग किए गए इलेक्ट्रॉन की संख्या। तो ये फार्मूला आपको याद कर लेना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन देखिए, वेग स्थिरांक ताप बढ़ाने पर क्या होगा? बढ़ेगा, घटेगा, अपरिवर्तित रहेगा, अनावृत क्या हो जाएगा? बढ़ेगा। क्या होगा? बढ़ेगा। ठीक है, तो इस कोट की अभिक्रिया के लिए वेग तथा वेग स्थिरांक की इकाई समान होती है। किस कोट की अभिक्रिया के लिए? तो आपको हम बता दें शून्य कोट की अभिक्रिया के लिए जो आपकी वेग तथा वेग स्थिरांक की इकाई है वो क्या होगी? समान होगी। तो ये आपके लिए प्रश्न तेरह प्रश्न मेरे प्यारे स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से आपको समझ में आ जाना चाहिए। अगर आपको वीडियो पसंद आती है आप चैनल को लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब कर सकते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।